हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आप लोगों ने अपने फ़ोन में प्ले स्टोर के एप्लीकेशन में अगर आप लोगों ने Parental Control लगा दिया है तो दोस्तों इस प्रॉब्लम को आप लोग यहाँ पे कैसे ठीक करेंगे, यहाँ पे Parental Control को आप लोग यहाँ पे कैसे हटा सकते हैं, उसके बारे में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। तो आप लोग यहाँ पे इस वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो गाइज़ यहाँ पे आपको Parental Control हटाने के लिए आपको सबसे पहले अपने फ़ोन में सेटिंग को ओपन कर लेना है। आप लोग यहाँ पे सेटिंग्स को ओपन कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पे आप लोगों को एप्लीकेशन का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पे क्लिक करिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे मैनेज एप्लीकेशन में आना है और यहाँ पे आप लोगों को जो है इस तरीके से प्ले स्टोर लिख के सर्च करना है। आप लोग यहाँ पे प्ले स्टोर लिख के सर्च करिए। उसके बाद आपके सामने प्ले स्टोर आ जाएगा, आप लोग उसको ओपन करिए। ओपन करने के बाद ना यहाँ पे आप लोगों को स्टोरेज पे जाना है और यहाँ पे आपको नीचे में क्लियर डेटा का ऑप्शन आता है, तो आप लोग यहाँ पे क्लियर डेटा पे क्लिक करिए और यहाँ पे दोस्तों आपको क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग क्लियर ऑल डेटा पे क्लिक करेंगे तो आपके फ़ोन में जो प्ले स्टोर में अगर आप लोगों ने Parental Control लगा रखा है तो वो यहाँ पे रिमूव हो जाएगा। बिल्कुल भी आपके सामने दोबारा से आपको Parental Control का प्रॉब्लम नहीं आएगा। तो इस तरीके से यहाँ पे आप लोग इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइज़ अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए और दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए।